Hello दोस्तों, मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे सूजी की पापड़। खास बात यह है कि सीधे हम कच्चे सूजी से पापड़ को बनाएंगे और इसको बनाना बेहद आसान है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। पापड़ बनाने के लिए मैं यहाँ ले रही हूँ 1 कप सूजी। यह वज़न में 250 ग्राम है। आप कोई भी सूजी ले सकते हैं क्योंकि इन्हें हमको फाइन पाउडर ही बनाना है। इनको ग्राइंडर जार में ट्रांसफ़र कर देते हैं, उसमें डाल देते हैं 2 चम्मच मैदा और फाइन पाउडर पीस लेते हैं। फाइन पाउडर हो गया है। अब इन्हें हम एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर दे रहे हैं। अब इसमें डाल देते हैं 1 छोटी चम्मच सफ़ेद नमक, हाफ छोटी चम्मच काला नमक, 1 छोटी चम्मच जीरा, 1 छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स और 1 चम्मच तेल। यह ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। और इसमें डाल दे रहे हैं उसी कप से 1 कप पानी और इसको मिला लेंगे जिससे कि इसमें थोड़ा भी गुठलियाँ ना पड़ने पाए। पानी हमको उतना लेना है जितना सूजी है उसके दोगुना पानी लेना है। तो इसमें हम 2 कप पानी का इस्तेमाल करेंगे। बेटर का थिकनेस देख सकते हैं, इससे अधिक हम पतला नहीं करेंगे, नहीं तो हमारे पापड़ अच्छे नहीं बनेंगे। 2 कप पानी पर्याप्त है। इधर हम पानी गर्म होने के लिए रख दिए हैं। अब ले लेते हैं एक ढक्कन। आप चाहें तो कोई प्लेट या कोई भी बर्तन गोल ले सकते हैं। इसमें हल्का हल्का हम ऑयल ग्रीस कर लेंगे। अब इसमें हम थोड़े से बेटर को डालेंगे और फैला लेंगे चारों तरफ। ध्यान रहे कि बेटर ना ज़्यादा पतला हो और ना ही ज़्यादा मोटा। इस पर हम डाल दे रहे हैं कुछ धनिया के पत्ते, हमने यहाँ तोड़ कर लिए हैं, आप चाहें तो काट के भी डाल सकते हैं। इस तरह से देखने में अच्छे लगते हैं। उबलते हुए पानी के ऊपर हम एक जाली वाला बर्तन रख दिए हैं, उसमें हम पापड़ को रख देंगे और लिड लगाकर 40 से 50 सेकंड तक ऐसे ही उसको ढक देंगे। 40 से 50 सेकंड हो गया है, इनका कलर भी आप देख सकते हैं। अब इन्हें हम निकाल लेते हैं। ठीक इसी तरह हम दूसरा बैच भी उसमें रख देंगे और 40 से 50 सेकंड तक ढक्कन लगाकर छोड़ देंगे। अब इन्हें हम सूखने के लिए डालेंगे। यहाँ पर हम एक कपड़ा बिछा लिए हैं, आप चाहें तो कोई भी प्लास्टिक या कोई भी सीट ले सकते हैं। अब इनको हम चाकू की सहायता से ढक्कन से निकाल लेंगे और फैला देंगे। हम यहाँ घर में ही फैला रहे हैं क्योंकि छत पे बहुत तेज़ धूप है और हवा भी चल रही, इस कारण से हमारे पापड़ किरकिरा भी हो सकते हैं। अब इधर दूसरा बैच भी हो गया, इनको निकाल लेते हैं और फिर से उसी तरह से हम पापड़ को जाली में डालते जाएंगे और ढक्कन लगाकर स्टीम होने देंगे। हमारे सारे पापड़ बनकर तैयार हो गए हैं। आप देख सकते हैं कितने सुंदर पापड़ बने हैं। 1 कप सूजी में हमारे 75 पापड़ बनकर तैयार हुए हैं। इन्हें हम 2 दिन तक धूप में सुखाए हैं। आप इनका फाइनल रिजल्ट देख सकते हैं कितने सुंदर बने हैं। हमारा एक भी पापड़ फटा नहीं है। कितना ट्रांसपेरेंट और कितना सुंदर दिख रहा है, एक बराबर। अब इन्हें हम तल लेते हैं। पैन में तेल डाल दिए हैं, गरम हो गए हैं और उसमें डालकर उलट पुलट कर हम सेक लेंगे।
आप देख सकते हैं फ्राई करने के बाद हमारे पापड़ साइज़ में दुगुने हो जा रहे हैं। मैंने इसमें बिल्कुल बेकिंग सोडा का इस्तेमाल नहीं किए हैं। देखिए हमारे पापड़ कितने सुंदर और कितने क्रिस्पी बनकर तैयार हुए हैं। सारे पापड़ साइज़ में भी बराबर हैं और ये तलने के बाद दुगुने भी हुए हैं। कितना छोटा है लेकिन साइज़ कितना बड़ा हो जा रहा है तलने के बाद। यहाँ मैं एक पापड़ आपको तोड़कर दिखा रही हूँ। वाओ, कितना क्रिस्पी बना है यह पापड़। आप इसका कलर भी देख सकते हैं, यह दिखने में कितना सुंदर है, उससे अधिक कहीं खाने में यह टेस्टी भी है और मार्केट से तो बहुत अच्छा है। तो आप भी इस तरह से पापड़ को बनाइए, खाइए और इंजॉय कीजिए। और मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।